थोड़ा सा आटपटा सवाल कर लिया है हुक्का पर टेक्स लगता है कि नहीं लगता है सेस्टेक्स लगता है कि नहीं लगता है GST तो लगता है लेकिन सेस्टेक्स किस तरीके से लगाते हैं हुक्का के उपर हुक्का आपने नाम सना होगा हुक्का ठीक है तो उस पे पूछा गया है कि CES tax कितना apply होता है ठीक है तो hookah के उपर जो CES tax apply होता है उसको देख लेते हैं तो यहाँ पर आते हैं entry pass करने के लिए तो यह आ गया हम अब voucher में चलते हैं और अब माली जे purchase कर रहा है तो कितना percent CES tax apply होगा hookah के उपर तो पहले F2 press करके date change कर लेता हूं यहाँ पर कर देता हूं 1,9,2020 यह date डाल दिया हमने enterprise किया और अब यहाँ पर 1,9,2020 यहाँ पर भी कर देता हूं तो यह होगया enterprise किया अब यहाँ पर आएंगे तो कोई भी creditor party ले लेते हैं एंटरपेस करता हूँ और एंटरपेस करके नीचे आ जाते हैं और यहां पर पर पर्चेस अकाउंट का लेजर आ जाएगा hookka की बात कर रहे थे तो यह hookka हो गया और यहाँ पर enter face किया नीची आए item बना होगा थेक है तो यह दिखिया item यह आ गया, enter face किया यहाँ पर हम y press करेंगे और यहाँ पर s text apply करेंगे थेक है तो यहां पर पहले applicable पर जा करके interface करेंगे, फिर यहाँ पर enter और यह hookah है, तो यहाँ लिख देता हूँ hookah ठीक है, interface किया interface किया और value रखेंगे और यहाँ पर taxable कर देंगे, ठीक है तो suppose किजिए कि 28% जो है, GST लग रहा इस पे, और says tax जो लगेगा वो कितना लगेगा, hookah पर जो says tax लगता है, maximum 72% says tax लगता है, ठीक है तो यह हो गया, interface किया interface किया, interface किया, और interface कर लिया ठीक है, अब माली जो quantity कितनी है, तो ऐसा ऐसा 10 hookah वाल item है, ठीक है और एक की किमत पढ़ रही है आपको, suppose किजिए 40 रुपे, ठीक है तो यह आगया 400 रुपे का hookah अब इस पर taxes की बात करनी है तो सबसे पहले तो cgst लगा लिजी आप यह cgst आगया, अब sgst लगा लेते हैं, तो यह लगा लिए हमने sgst, यह लगा लिए sgst और यहाँ पर says tax लगाएंगे, तो यह अब इसको accept करा लिजी, कुछ इस तरह से entry यह पास होती है, तो hookah पर क्या लगेगा, कितना percent says tax लगता है, तो maximum लगता है 72%, तो I hope कि यह बात समझ में आ गई होगी hookah पर कितना percent tax लगता है तो अगर आपको यह video अच्छी लगे, तो आप इसे share करें, thank you for watching this video